अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मैं हूं माही और आ गई हूं एक और नई रेसिपी के साथ। आज मैं बनाने वाली हूं sarso ka Saag और बिल्कुल वही Desi Style में बिल्कुल सिंपल तरीके से मैं बनाने वाली हूँ। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है, थोड़ा सा टाइम तो लगता है लेकिन बहुत आसान है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक किलो sarso ली है और इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। और यहाँ मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि कुछ लोग क्या करते हैं, उसके उसका जो ये स्टेम होती है ना, ये फेंक देते हैं। तो हमें ये बिल्कुल नहीं करना, हमें इसे पूरे को ही पकाना है, क्योंकि असली जो जायका होता है ना sarso का वो यही होता है। पत्तियों में भी होता है लेकिन स्टेम में ज़्यादा हमारा टेस्ट होता है। तो हमें इसे अच्छे से काट लेंगे और काटने के बाद फिर हम इसमें और क्या क्या चीज़ डालेंगे मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए कट चुका है, कटने के बाद मैंने इसे कुकर में डाल लिया और इसके बाद अब हम इसमें डालेंगे बथुआ। बथुआ भी मैंने काट लिया है और बथुआ कितना डलेगा कि अगर आपकी एक किलो sarso है तो आपको इसमें 200 ग्राम बथुआ डालना है, या फिर आप 250 ग्राम भी डाल सकते हैं, 200 से 250 ग्राम। और हम इसमें डालेंगे पालक। पालक को भी अच्छे से वॉश करके काट लिया है और पालक बथुए से कम डलेगा, 100 ग्राम या 150 ग्राम आप पालक डालेंगे, ठीक है। तो जब ये तीनों चीज़ें एक साथ पकती हैं ना तो तब इसका जायका बहुत अच्छा आता है। कुछ लोग पालक नहीं भी डालते, तो अगर आप नहीं डालना चाहें तो नहीं डालिए। अब यहाँ ले लेंगे हम हरी मिर्च। हरी मिर्च मैंने सात से आठ हरी मिर्च ली है क्योंकि मैं इसमें लाल मिर्च नहीं डालती। और एक मैंने लहसुन लिया है, एक इंच का अदरक का टुकड़ा और एक मीडियम साइज़ की प्याज। इन तीनों चीज़ों को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब यहाँ पर जो हरी मिर्च है ना, हरी मिर्च हम सारी इसमें डाल देंगे। और मैंने आठ हरी मिर्च इसलिए ली क्योंकि मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर नहीं डालती, अगर आप डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और ये जो तीनों चीज़ें हैं ना, इन तीनों चीज़ों को हमें आधा आधा डालना है, ठीक है। देखिए मैंने आधा आधा डाल दिया और आधा आधा बचा लिया। और इस बचे हुए हम जो प्याज, लहसुन और अदरक है इसको हम तड़के में यूज़ करेंगे। अब डालेंगे लगभग एक से सवा चम्मच नमक, और नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं, और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। और ये डालने के बाद एक गिलास इसमें पानी डालेंगे और पानी डाल के बस अब हमें इसे पकाना है। पकाने के लिए अगर आपके पास टाइम है तो आप इसे लो फ्लेम पे सिर्फ ढक्कन ऐसे ही ढक दें और पकने के लिए छोड़ दें। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसमें कुकर में सीटी भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ सीटी लगा रही हूँ, एक सीटी लगाऊंगी और उसके बाद इसे लो फ्लेम पे धीरे धीरे पकने दूँगी। और देखिए अब लो फ्लेम पे पकते हुए इसे आधा घंटा हो चुका था। एक सीटी मैंने इसमें लगाई थी और उसके बाद इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे आधे घंटे तक पकने दिया बिना प्रेशर निकले। और बस अब ये पक चुका है। अब हम इसे जो बाकी का पकाएंगे वो खोल कर पकाएंगे। तो जो इसका पानी है वो हमें खुश्क करना है और साथ में हमें इसे घोटना भी है।
अब कुछ लोग मिक्सी का यूज़ करते हैं, लेकिन अगर हम बिल्कुल Desi Style में बना रहे हैं तो हम इसका यूज़ करेंगे और इसको इस तरह से हम चलाते हुए घोट देंगे। थोड़ी मेहनत लगेगी और थोड़ा टाइम भी लगेगा, सही बात है, लेकिन इसका जो टेस्ट है ना वो अलग ही आता है। और आप चाहे तो मिक्सी में भी कर सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा हो जाता है, उसमें टाइम भी बचता है, मेहनत भी नहीं लगती। लेकिन मैं भी आपको बिल्कुल Desi Style में दिखा रही हूँ तो मैं इसी से इसको घोटने वाली हूँ। तो काफ़ी मेहनत के बाद ये देखिए इस तरह से ये हो चुका है। अब हमें लेना है डेढ़ चम्मच मक्के का आटा और उसमें पानी डाल के इसे पतला सा पेस्ट बना लेंगे। और ये पतला सा पेस्ट बनाने के बाद हम इसमें इसे डाल देंगे और डालने के बाद जल्दी जल्दी से ना इसको चला लेंगे क्योंकि नीचे हमारी गैस जल रही है, गैस को जलते रहने देना है। और ये वाला जो पार्ट है ना ये आपको मिस बिल्कुल भी नहीं करना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत अच्छा टेक्सचर आता है साग का। तो अब हम इसे पका लेंगे और 10 मिनट तक। तो जब तक वो हमारा पक रहा है हम यहाँ कर लेते हैं तड़का तैयार। तो मैंने sarso का तेल लिया दो बड़े चम्मच और उसे गर्म कर लिया। अब गर्म करने के बाद मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच हींग, आधे से छोटा छोटा वाला आधा चम्मच हींग डालेंगे हम। और जो हमने तड़के के लिए प्याज, अदरक और लहसुन बचाया था ये भी हम इसमें डाल देंगे और थोड़ा सा लाइट ब्राउन होने तक हम इसे पकाएंगे। अच्छा, यहाँ पर तड़के के लिए ना आप देसी घी का या मक्खन का भी यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर लोग देसी घी का यूज़ करते हैं, लेकिन मुझे पर्सनली sarso के तेल का तड़का पसंद है तो मैं वही करती हूँ, क्योंकि हम ऊपर से देसी घी या मक्खन डालकर इसको खाते हैं। तीन मैंने यहाँ पर सूखी लाल मिर्च डाल दूँगी, इससे भी बहुत अच्छा खुशबू भी आती है, टेस्ट भी आता है। तो अब ये तड़का हमारा जब तैयार हो जाएगा तो बस हमारा जो साग वहाँ पर तैयार हो चुका है वो हम इसमें डाल देंगे और इसमें डालने के बाद हम इसे और पकाएंगे। तो देखिए तड़का बिल्कुल तैयार है, लाइट ब्राउन हमारा कलर आ चुका है। अब इसमें साग डालेंगे और साग डालने के बाद हम दो से तीन मिनट तक और इसे पका लेंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये साग बनकर बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो टाइम लगता ज़रूर है लेकिन खाने में बहुत अच्छा लगता है और कुछ टाइम के लिए sarso मिलती है तो ज़रूर बनाकर खाएं। और इस तरह से बनाएंगे ना तो आपको बिल्कुल वही पंजाब का sarso ka Saag मिलेगा। और अगर हाँ आप चाहें तो इसमें देसी घी का तड़का लगाएं, वो भी बहुत अच्छी खुशबू आती है उससे भी। तो बस अब ये सर्व कर लेंगे। सर्व करने के बाद इसे makki ki roti से या जिससे भी आपको पसंद हो उससे खाएंगे। थोड़ा सा मक्खन रख लेंगे ऊपर से, क्योंकि इसके बिना तो मज़ा ही नहीं आता। तो बस तैयार है। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलती हूँ, मिलती है एक और नई वीडियो के साथ।